हेलो फ्रेंड्स, पुराने समय में सिर्फ मेल्स ही इस चीज़ से परेशान रहते थे, उनके बाल काफ़ी झड़ते थे, मगर 50 के एज तक आते हुए ही होते थे। मगर आजकल के टाइम में तो 25 के 30 के होते होते ही बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं और गंजेपन की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न है स्ट्रेस, हमारी फूड हैबिट, हमारी लाइफस्टाइल और न्यूट्रिशन की कमी होने के कारण ये सभी प्रॉब्लम होती है। तो आपने इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखना है और डाई वाली चीज़ों को आपने अवॉइड करना है क्योंकि उसकी वजह से भी हो जाता है। लेकिन अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपने पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। और आज जो मैं रेमेडी बताऊंगी, आपको दो रेमेडी बताऊंगी, तो उसको आपने फॉलो करना है। ये एलोपेशिया में भी काफ़ी राहत देता है। अगर आपके एलोपेशिया की वजह से बाल झड़ रहे हैं, ये प्रॉब्लम हो गई है, गुच्छे गुच्छे में बाल निकल रहे हैं, तो उसमें भी राहत देगा। आजकल जेंट्स के अलावा लेडीज़ और बच्चों में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आप इस रेमेडी को अपना सकते हो और आप देखिएगा, अगर आप इसको इस्तेमाल करोगे तो आपको कुछ ही दिनों में विजिबल रिजल्ट देखने को मिलेगा। बस आपने इसको रेगुलर इस्तेमाल करना ही करना है और साथ ही साथ आपने अपनी डाइट भी थोड़ी सी ठीक करनी है, आपने योगा करना है, पानी भरपूर मात्रा में पीना है, थोड़ी बहुत चीज़ों का आपने मेन ध्यान रखना है। इसके साथ ही साथ बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। बालों की झड़ने से लेके सफ़ेद होने की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपने लेना है धनिया। ये वही धनिया है जो हम डेली लाइफ में अपने इस्तेमाल करते हैं सब्जी में डालने के लिए। तो आपने ये हरा धनिया ही लेना है, धनिया के बीज या पाउडर नहीं चलेगा। आपने ये हरा धनिया ही लेना है। एक दो दिन पुराना है तो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, बट हरा धनिया ही लीजिएगा। तो आपने ज़्यादा क्वांटिटी में कुछ भी नहीं लेना है, थोड़ी सी क्वांटिटी है आपने लेनी है। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो। और इसमें ऐसे भरपूर मात्रा में मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि बालों की झड़ने की प्रॉब्लम में काफ़ी राहत दिलाते हैं। बाल अगर टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं तो वो रोक देगा। बालों की सफ़ेद होने की प्रॉब्लम को, अगर गुच्छे गुच्छे में बाल निकल रहे हैं ना तो उसमें भी काफ़ी राहत मिलती है। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपके एलोपेशिया की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, फिर से नए बाल उगने लगेंगे और साथ ही साथ बाल काले रहेंगे, घने रहेंगे और झड़ रहे हैं तो वो भी ठीक हो जाएंगे। तो सिंपली आपने जितना इस्तेमाल करना है उतना हरा धनिया ले लेना है, इसको वॉश कर लेना है। उसके बाद आपने एक ग्लास पानी रख देना है पैन पे, कोई भी पैन आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसको गर्म कर लीजिए और कम से कम एक गुच्छा आपने इसमें डाल देना है। पानी की क्वांटिटी कम है, आप चाहो तो अगर ज़्यादा इस्तेमाल करना है तो आप पानी की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हो। और सबसे ख़ास बात यह है इसकी कि इसको बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये नेचुरल है तो हर उम्र के लोग, चाहे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्ग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नेचुरल है तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट का डर नहीं है। सबसे अच्छी बात इसकी यही है। तो आपने अच्छी तरह से बॉईल करना है। अब जब बॉईल करोगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, तो आपने गैस ऑफ कर देनी है और इसको पूरी रात तक के लिए इस तरह से ढक करके रख देना है ताकि इसका सारा इन्फ्यूज़न इस पानी में आ जाए। अगर टाइम नहीं है तो आप एटलीस्ट इसको आधे से एक घंटा छोड़िएगा ही।
तो आपने ये देख सकते हो। इसके बाद आपने इसको स्टेन कर लेना है। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आपने एक जगह इसको बनाना है। हेयर वॉश कर लीजिएगा पहले शैम्पू से, उसके बाद आपने अच्छी तरह से इस पानी से अपने हेयर को वॉश कर लेना है और दोबारा आपने नॉर्मल पानी नहीं डालना है, बस यही डाल के आपने छोड़ देना है। तो देखिएगा बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। एक तरीका मैंने ये बता दिया और दूसरा तरीका ये है, मतलब मैं कह सकती हूँ हाँ तीन तरीके हैं। तो दूसरा तरीका है कि आपने इस तरह से स्प्रे बॉटल में आपने भर लेना है। आप चाहो तो कॉटन की हेल्प से भी लगा सकते हो या पंप वाली बॉटल होती है उसकी हेल्प से भी लगा सकते हो। तो आपने बॉटल में डाल लेना है। उसके बाद अपने क्लीन हेयर में ध्यान रखिएगा, जब भी इसको लगाओगे तो आपके बाल गंदे नहीं होने चाहिए, आपने आपके बाल साफ़ होने चाहिए। अपने क्लीन हेयर पे इसको लगाना है, अच्छी तरह स्प्रे करते हुए मसाज कीजिएगा डाउन करके अपने बालों को। इससे बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है, आप सबको तो पता ही होगा। तो आपने अच्छी तरह से मसाज करना है इसको लगाकर। अगर आपके बाल सफ़ेद भी हो रहे हैं, झड़ने की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, यहाँ तक कि अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो आप थोड़ा सा ऑयल भी इसमें डाल सकते हो। तो बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। अच्छी तरह से आपने लगा के इसको मसाज करना है और पूरी रात तक के लिए ऐसे रहने देना है, नहीं तो एक घंटा या दो घंटा रहने दीजिएगा, उसके बाद वॉश कर लीजिएगा नॉर्मल पानी से या इस तरह से ही ऐसे ही छोड़ दीजिए, कोई भी इशू नहीं है इसमें, क्योंकि हमने इसमें कोई भी ऑयल नहीं मिक्स किया है। अगर ऑयल मिक्स करते हो तो आप शैम्पू से वॉश कर सकते हो। दूसरा तरीका है कि आपने धनिया पत्ता लेना है, अच्छी तरह से इसको ग्राइंड कर लेना है और इसके पेस्ट को आपने अपने बालों की जड़ों में लगाना है। जहाँ पे बाल गुच्छे गुच्छे में निकल गए हैं ना, एलोपेशिया की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे आपने इस पेस्ट को लगा लेना है और आधे घंटे बाद आपने वॉश कर लेना है। नॉर्मल पानी से ही वॉश कीजिएगा। आपको मैंने दो से तीन तरीके बता दिए हैं, जो भी आपको कंफर्ट लगे, जो भी इजी लगे, आप वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। और आप चाहो तो आप अपना कोई भी फेवरेट ऑयल भी इसमें मिक्स कर सकते हो। Vitamin E, coconut oil, mustard oil, olive oil, castor oil, कोई भी ऑयल इसे मिक्स कर लीजिए और भी इसके बेनिफिट्स बढ़ जाएंगे। वन मंथ तक आपने इसको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है, आपने डेली इस्तेमाल करना है अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो, नहीं तो हफ्ते में तीन दिन इस्तेमाल कीजिएगा और इसका रिजल्ट पॉजिटिव रिजल्ट इसका देखने को मिलता है। ये आजमाया हुआ तरीका है और काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट रहते हैं, तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। इस वीडियो को भर भर के शेयर कीजिएगा ताकि और सबकी भी इससे हेल्प हो जाए। और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, मेरा मोटिवेशन अप कीजिएगा। तो I hope दोस्तों आप सबको आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो चलिए मिलती हूँ आपसे न्यू अच्छी अच्छी इफेक्टिव वीडियो के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.